अगर आप आपके CUET Marks के बेस पर अपना रैंक जानना चाहते हो तो ये वीडियो आपके लिए। आपने बहुत सारे वीडियो देखे होंगे YouTube पर, लेकिन आपको एक मोटा-मोटा आइडिया दे दिया जाता है कि इतने नंबर से इतने नंबर के बीच में है तो आपकी रैंक इतनी हो सकती है। लेकिन मैं आपको आज बहुत नज़दीकी आइडिया देने वाला हूँ और ये बहुत ज़्यादा एनालिसिस करके मेरे द्वारा और कुछ मेरे सीनियरों को द्वारा तैयार किया हुआ डाटा है, तो इसका आपको यूज़ लेना चाहिए। मुझे पता है अभी CUET का रिजल्ट नहीं आया है और आपके मन में बिल्कुल बार-बार ये आ रहा होगा कि मेरे इतने नंबर हैं, मेरी कितनी रैंक हो सकती है। तो ये डाउट आज आपका इस वीडियो को देखने के बाद में क्लियर होने वाला है। तो दोस्तों, मेरा नाम है Pushpendra Kumar Meena, student of Tamil Nadu agriculture university. चलिए दोस्तों, शुरुआत करते हैं आज की वीडियो का। तो आज की वीडियो में अपन बात करने वाले हैं, आपको मैं एक रेंज नंबर दूंगा, ज़्यादा नहीं है कि आपको बता दिया कि आपके 350 से 450 के बीच में नंबर आ रहे हैं तो आपकी इतनी रैंक है। बहुत सारे ऐसे वीडियो देखे होंगे, लेकिन AGRO GOOGLE पे आए हो ना आप, तो AGRO GOOGLE पर आपको कुछ यूनिक मिलेगा, कुछ अलग मिलेगा। चलिए दोस्तों, शुरुआत करते हैं। वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखना, जितने आपके नंबर है उसके हिसाब से आपको आपकी रैंक आज यहाँ पर पता लगने वाली है। उसके अलावा अपन वीडियो के अंत में बात करेंगे कुछ टॉप यूनिवर्सिटियों के कट ऑफ के बारे में। तो चलिए दोस्तों, वीडियो की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि जो मैं ये नंबर के बीच में आपकी रैंक बताने वाला हूं, आपकी रैंक 99% इसी के ओर पास रहने वाली है। फिर भी लेकिन कुछ ऊपर नीचे होता है, तो आप ज़्यादा ये ना सोचें कि भैया ने तो गलत बता दिया। बिल्कुल हम आपके लिए एक आइडिया लगा रहे हैं और ये आइडिया बिल्कुल सटीक बैठने वाला है, क्योंकि पिछले सालों का यहाँ पर बहुत सारा डाटा एनालाइज किया हुआ है। चलिए मैं आपको बता देता हूँ अब आपकी कितने मार्क्स पर आपकी कितनी रैंक बन रही है। तो ज़रूर आप इस वीडियो को जब छोड़ के जाओ तो अपने बता देना कि आपके इतने नंबर से इतने नंबर के बीच में आ रहे हैं। चलिए तो शुरुआत करते हैं। अगर आपके 490 से 580 के बीच में नंबर आ रहे हैं तो आपकी 1 से लेकर 150 तक रैंक रहने वाली है। अगला बात करें, अगर आपके 470 से 489 यानी कि 470 से 489 के बीच में नंबर आ रहे हैं तो आपकी 151 से लेकर 290 के बीच में आपकी रैंक रहने वाली है। अगला अपन बात करें 460 से लेकर 469 तक अगर आपके नंबर आ रहे हैं तो आपकी रैंक यहाँ पर रहने वाली है दो सौ इक्यानवे से लेकर के 390 के बीच में। तो दोस्तों मैं आपको रैंक बता रहा हूँ, उससे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि हमारा ICAR councelling help program भी यहाँ पर चल रहा है। बहुत सारे स्टूडेंटों ने ज्वाइन कर लिए। तो अगर आपको भी इंडिया की एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी के बारे में पता नहीं है, अपने एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में पता नहीं है, आपको पता नहीं है किस यूनिवर्सिटी में कितने सब कैंपस है, सब कैंपसों में जाने से कैसे बचें, तो उसके लिए हमारा ये ICAR councelling help program, आप इसको ज्वाइन कर सकते हो। वन नाइन्टी नाइन रुपीज़ इसका फीस है। आपको ये Google Form का लिंक है जो इस डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा और फर्स्ट पिन कमेंट में आपको Google Form का लिंक मिल जाएगा, आप उसको भर करके आप मेरे से कांटेक्ट कर सकते हो इस प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। चलिए आगे अपन बात करें, अगर आपके 440 से चार सौ उनसठ के बीच में आपके नंबर हैं तो आपकी रैंक 541 से 850 के बीच में रहने वाली है। अब आप सोच रहे होगे कि भैया आप तो बिल्कुल 10-10 नंबर का गैप बता रहे हो, मैं आपको बिल्कुल 10-10 नंबर का ही गैप बता रहा हूँ और इसके बीच में आपकी रैंक भी इतनी ही रहने वाली है। देखना आप जैसे रिजल्ट आए ना तब दोबारा वीडियो को आकर के देखना, आपको पता चल जाएगा। आगे अपन बात करें, अगर आपके 430 से चार सौ उनतालीस नंबर के बीच में आ रहे हैं तो आपकी रैंक 851 से लेकर कर 1170 के बीच में रहने वाली है। आगे बात करें, आपके नंबर अगर 420 से लेकर के चार सौ उनतीस के बीच में आपके नंबर आ रहे हैं तो आपकी रैंक 1171 से लेकर के 1470 तक पहुंचने वाली है। आगे अपन बात करें कि आपकी रैंक अगर 410 से 400, आपके नंबर अगर 410 से 419 के बीच में आ रहे हैं तो आपकी रैंक 1471 से 1580 तक पहुंचने वाली है। अगर आपके नंबर 400 से 409 तक आ रहे हैं तो आपकी रैंक 1581 से लेकर के 1700 तक पहुंचने वाली है। तो आगे अपन बात करें, आपके नंबर 390 से लेकर 399 तक आ रहे हैं तो आपकी रैंक 1701 से लेकर के 2000 तक रहने वाली है। आगे अपन बात करें, आपका 380 से लेकर के तीन सौ नवासी तक आपके नंबर आ रहे हैं तो आपकी रैंक 2001 से 2300 तक रहने वाली है। आगे बात करें, आपके अगर 370 से तीन सौ उन्यासी तक आपके नंबर है तो आपकी रैंक 2301 से लेकर के 2700 तक रहने वाली है। आगे बात करें, 360 से अगर आपके तीन सौ उनहत्तर नंबर आ रहे हैं तो आपकी रैंक 2701 से लेकर के 3100 तक रहने वाली है। आगे बात करें, अगर आपके नंबर साढ़े तीन सौ से तीन सौ उनसठ के बीच में आ रहे हैं तो आपकी रैंक 3101 से लेकर के आपकी रैंक 3400 तक जा सकती है। अगर आपके नंबर 340 से तीन सौ उनचास के बीच में आएंगे तो आपकी रैंक 3401 से लेकर के 3700 तक जा सकती है। आगे अगर बात करूं मैं, अगर आपके नंबर 330 से लेकर के तीन सौ उनतालीस तक बन रहे हैं तो आपकी रैंक 3701 से लेकर के इकतालीस सौ चार हजार तक आपकी रैंक जा सकती है। तो ये एक मैंने आपको आइडिया दिया है और ये आइडिया बिल्कुल सटीक बैठता है और ये आइडिया इस बार भी हमें पूरी संभावना है कि ये आइडिया यहाँ पर सटीक बैठने वाला है। तो आप आपका ये नंबर नोट कर लीजिए और उसके बाद में जो मैंने आपको रैंक बताई है वो आप नोट कर लीजिए, आपको पता चल जाएगा। आपको नोट नहीं करना, आप कमेंट में बता करके चले जाइए कि मेरा इतना नंबर है और इसके बीच में आपने मेरा रैंक बताया। जब आपका रिजल्ट आए तब देखना आपकी आपकी रैंक है जो इसके ओड़ पास आती है कि नहीं आती। तो ये तो थी आपकी रैंक की बात जो मैंने आपको बहुत अच्छे से यहाँ पे क्लियर कर दी है। अब उसके अलावा बात कर लेते हैं अपन की आपको टॉप यूनिवर्सिटी कितने नंबर पर मिल सकती है, कितनी रैंक पर आपको टॉप यूनिवर्सिटी मिल सकती है। और टॉप यूनिवर्सिटियों का भी मैं आपको नाम सहित बता देता हूँ कि आपकी अगर इतनी रैंक तक पहुँचते हो आप तो आपको ये यूनिवर्सिटी मिल सकती है। तो अब अगर बात करें अपन रानी लक्ष्मीबाई की, तो रानी लक्ष्मीबाई की अगर आपकी ऑल ओवर रैंक 700 तक भी रहती है तो आपको रानी लक्ष्मीबाई जो सेंट्रल एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी है वो मिलने के पूरे पूरे संभावना रहेगी। अब बात करें आपका सेंट्रल एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी इम्फाल, तो इसमें अगर आपकी रैंक 1700 तक है ना, 1700 तक भी आपको इम्फाल मणिपुर मिलने की पूरी संभावना रहेगी। आगे अगर अपन बात करें सेंट्रल यूनिवर्सिटी नागालैंड यूनिवर्सिटी, जहां पर एग्रीकल्चर एज ए फैकल्टी चलता है, तो वहां पे अगर आपकी 2000 तक भी रैंक रहेगी तो ये भी आपको मिलने की पूरी पूरी संभावना रहेगी। अब पी ओ पी ए यू की बात करें पंजाब एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी की, तो ये आपका TOP AGRICULTURE UNIVERSITY है। हाँ, ये ज़रूर है कि इसका फ़ीस ज़्यादा है, लेकिन इसका फ़ीस ज़्यादा होने के बाद भी इसका कट ऑफ है जो हर बार हाई जाता है, क्योंकि बहुत अच्छा यूनिवर्सिटी है। तो इसका अगर आपके 250 से 500 के लगभग भी आपकी रैंक आएगी ना, तो ये मिलने की आपको बहुत अच्छी संभावना रहेगी पंजाब एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी। उसके बाद में अगर टीएनयू की बात करूँ तो टीएनयू में अगर आपके 2000 रैंक 2000 से 3000 तक भी है तो आपको टीएनयू मिलने की संभावना रहेगी। मैं ये नहीं बोल रहा टीएनयू का मेन कैंपस कोयम्बटूर आपको मिलेगा, लेकिन टीएनयू के अंडर में जो कैंपस है उनमें से आपको कोई ना कोई कैंपस ज़रूर मिल जाएगा। अब बात कर लेते हैं आपकी टॉप सेंट्रल यूनिवर्सिटी बीएचयू के बारे में, जहां पर आपका BSc agriculture as a faculty चलता है। तो यहां पर मैं आपको लास्ट रैंक बताने वाला हूं, मार्क्स बताने वाला हूं, क्योंकि अब कट ऑफ में बताओ, कट ऑफ का मतलब क्या होता है। बहुत से लोग सोचते हैं कि यार भैया ने इतना बताया, इससे पचास नंबर मेरे कम है तब भी मेरा हो जाएगा। तो कट ऑफ का मतलब मैं आपको यहाँ पे समझा दूँ। कट ऑफ मतलब वो लास्ट मार्क्स जिस पर आपका वहाँ पर सिलेक्शन हुआ हो। तो ये लास्ट मार्क्स मैं आपको यहाँ पे बताने वाला हूँ। बीएचयू में अगर जर्नल की बात करें तो रैंक तो आपका 346 है। ये मेरे को एक जगह से डाटा मिला है तो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। ये बिल्कुल मेरे द्वारा तैयार किया हुआ नहीं है, मैं झूठा क्रेडिट किसी चीज़ का लेना नहीं चाहता, और ये मैंने डाटा कहीं से लिया है, ये मैं आपको बता रहा हूँ। आप लोगों की सुविधा के लिए मैं आपके साथ बिल्कुल शेयर कर रहा हूँ कि आपको आपके मन में जो क्यूरियोसिटी बनी हुई है, जो आपके मन में शंका हो, हो रही है कि मेरी इतनी रैंक है, मुझे टॉप यूनिवर्सिटी मिलेगा कि नहीं मिलेगा, इतने मार्क्स है टॉप यूनिवर्सिटी मिलेगा कि नहीं मिलेगा, उसके लिए मैं आपके साथ ये डाटा शेयर कर रहा हूँ। सबसे पहले यहाँ पे रैंक है 346 और मार्क्स है 512 पर जर्नल में बीएचयू मिला है लास्ट। उसके बाद में ओबीसी की बात करें तो ओबीसी में रैंक है आपकी छह सौ पिचासी, मतलब ऑल ओवर रैंक की बात कर रहे हैं। ऑल ओवर रैंक में आपकी ये छह सौ छियासी रैंक है, छह सौ छियासी और आपका मार्क्स है चार सौ छियासी, जिस पर आपको ओबीसी में बीएचयू मिला हुआ है। आगे बात करें आपका 2633, यहाँ पर 2633 में एससी कैटेगरी में 219 मार्क्स पर आपको लास्ट में बीएचयू मिला हुआ है। और उसके अलावा एसटी कैटेगरी की बात करें तो यहाँ पर 4500 तक, 4500 रैंक तक बीएचयू मिला है और इसके मार्क्स यहाँ पर दिए हुए हैं 382। तो आगे अगली यूनिवर्सिटी की बात करें अपन रानी लक्ष्मीबाई की, तो रानी लक्ष्मीबाई में जर्नल कैटेगरी में रैंक यहाँ पर बताया हुआ है 2100 तक। देखिए आप लोग सोचेंगे कि भैया आपने तो 700 बताया, लेकिन वो मैंने एक बताया है कि आपको मिल ही जाएगा, लेकिन ये जो बता रहा हूँ ना मैं, ये एक कट ऑफ है। कट ऑफ मतलब लास्ट तक आपके लास्ट में जितने ज़्यादा मार्क्स पर, जितने कम मार्क्स पर वहाँ पे सिलेक्शन हुआ वो मार्क्स और वो रैंक है यहाँ पे, है ना। तो रानी लक्ष्मीबाई में जर्नल में 2100 रैंक पर आपके 432 नंबर पे 2100 रैंक थी जिनका यहाँ पर सिलेक्शन हुआ है। आगे आपका ओबीसी में बात करें तो ओबीसी में आपका 3800 रैंक पे और तीन सौ सत्तानवे मार्क्स पे आपका ओबीसी में रानी लक्ष्मीबाई मिला हुआ है। आगे बात करें एससी कैटेगरी में तो एससी कैटेगरी में 12000 रैंक तक भी आपका ये रानी लक्ष्मीबाई मिला हुआ है, जिसमें उसके नंबर यहाँ पर दिए हुए हैं दो सौ अट्ठानवे नंबर। आगे बात करें एसटी कैटेगरी में तो एसटी कैटेगरी में 13000 रैंक तक भी रानी लक्ष्मीबाई मिला हुआ है, जिसमें यहाँ पर इसके नंबर थे दो सौ नवासी नंबर। अब अपन बात कर लेते हैं विश्व भारती, आपका जो शांति निकेतन वेस्ट बंगाल में जो यूनिवर्सिटी है, सेंट्रल यूनिवर्सिटी, वहाँ भी आपका एग्रीकल्चर एज ए फैकल्टी चलता है। तो उसमें अगर जर्नल की बात करें तो आपकी 1600 रैंक तक जर्नल में ये मिला हुआ है और इसके आपके नंबर थे 446 नंबर। ओबीसी में बात करें, ओबीसी में आपका 1843, 1843 रैंक पर चार सौ उनतीस मार्क्स थे, तो इस पर ओबीसी में आपको विश्व भारती मिला हुआ है। आगे एससी की बात करें तो एससी में 5000 रैंक तक भी विश्व भारती मिला है और इनका मार्क्स था तीन सौ छियासठ मार्क्स। उसके बाद में बात करें एसटी की तो 14000 रैंक तक भी विश्व भारती यहाँ पे बताया हुआ है। लास्ट में, लास्ट तक यहाँ पर विश्व भारती 14000 रैंक तक भी मिला है और ये आपकी ऑल ओवर रैंक है, ये कैटेगरी रैंक ना समझे। अगर एस टी एस सी के बंदे हो और आप सोच रहे हो कि हमारा कैटेगरी रैंक है, नहीं, कैटेगरी रैंक नहीं है। उसके आपके नंबर थे यहाँ पर 14000 वाले के 280 नंबर। अगला अपना बचता है आपका central agriculture university Imphal Manipur. तो यहाँ पर आपको मैं बता दूं कि आपका जर्नल में आपके यहाँ पर दी हुई है 2500 रैंक तक आपके 412 नंबर पर यहाँ पर CAU Imphal Manipur मिला हुआ है जर्नल कैटेगरी में। आगे ओबीसी की बात करें तो ओबीसी में आपका 3000 रैंक पे आपका 409 नंबर पर 3000 रैंक थी, जिस पर आपको ओबीसी में CAU Imphal मिला हुआ है। आगे बात करें 299 नंबर पे आपकी 12000 रैंक है एससी कैटेगरी में, और इनको भी यहाँ पर 12000 रैंक पर CAU Imphal मिला हुआ है। आगे बात करें अपन 200 एसटी कैटेगरी की, एसटी कैटेगरी में यहाँ पर दो सौ तिरानवे नंबर है और इनकी रैंक बनी है 13000 और इनको भी यहाँ पर CAU Imphal Manipur मिला हुआ है। तो दोस्तों ये थी आपके मार्क्स वर्सेस रैंक की बात, और आपको मैंने टॉप यूनिवर्सिटी है इनका कट ऑफ भी यहाँ पे बताया है। तो बिल्कुल आप ये नोट कर सकते हो और आप अपना रैंक मेरे को बता सकते हो कमेंट बॉक्स में कि आपका कितना रैंक बन रहा है। और अगर आपका कोई भी डाउट हो कैसा भी किसी भी चीज़ से रिलेटेड, तो आप बेझिझक मेरे पास मैसेज कर सकते हो। व्हाट्सएप नंबर आपको दिया हुआ है। ये ज़रूर ध्यान रखें, बहुत सारे स्टूडेंट मेरे से बोल रहे हैं कि भैया हमने सोचा हम आपसे कांटेक्ट करेंगे तो आप हमें पेड काउंसलिंग के मैसेज भेज भेज कर ही परेशान कर दोगे। तो यहाँ पर बिल्कुल ऐसा नहीं है। आप जितने लोग मेरे से बात कर चुके हो वो ज़रूर अपना रेस्पॉन्स कमेंट बॉक्स में बताना। आप मेरे से कोई डाउट पूछोगे या मेरे को कॉल करोगे तो मैं आपसे बिल्कुल पेड काउंसलिंग या ICAR counselling help program को ज्वाइन करने के बारे में बिल्कुल बात नहीं करूँगा। ये उन लोगों के लिए है जिनको यूनिवर्सिटी के बारे में कोई जानकारी नहीं है, चॉइस प्रेफरेंस लिस्ट बनाना नहीं जानते, वो लोग अपना ये ICAR counselling help program join कर सकते हैं। जिनको डाउट है अपने एडमिशन को लेकर, अपने डॉक्यूमेंट्स को लेकर, बहुत सारे डाउट बार-बार उनके मन में आते रहते हैं, वो लोग ये काउंसलिंग प्रोग्राम ज्वाइन कर सकते हैं। बिल्कुल किसी के लिए ये फोर्सली मैं नहीं बोल रहा हूँ कि आपको ज्वाइन करना ही है, नहीं तो आपका सिलेक्शन नहीं होगा, ऐसा यहाँ पे बिल्कुल नहीं है। जिसके मार्क्स अच्छे हैं, जिसकी रैंक अच्छी है, उसका मैं तो क्या कोई भी उसका सिलेक्शन होने से नहीं रोक सकता, लेकिन हाँ ज़रूर आपका 19-20 का फ़र्क पड़ सकता है कॉलेज में, आपकी यूनिवर्सिटी में, अगर आपकी चॉइस फिलिंग ठीक नहीं होती है। दूसरा यहाँ पर दिक्कत ये हो सकती है कि अगर आपको एलिजिबिलिटी के बारे में पता नहीं है, यूनिवर्सिटी के एलिजिबिलिटी के बारे में, अलग-अलग यूनिवर्सिटियों के बारे में, और आपका कोई ऐसा सब्जेक्ट ग्रुप है तो आप वहाँ पर फंस सकते हो, वहाँ पर आपका एडमिशन आपका कैंसिल हो सकता है, आपके डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन नहीं होंगे अगर आप अपने एलिजिबिलिटी से बाहर वाली यूनिवर्सिटी को भरते हो और वो अलॉट हो जाती है। तो ये सारी चीज़ों का अगर आपको स्पेशली ध्यान रखना है तो आप हमारा ICAR counselling help program join कर सकते हो। यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि अभी तक काफ़ी सारे स्टूडेंटों ने ज्वाइन कर लिया है और ऐसा नहीं है कि मैं आपसे एक सौ निन्यानवे रुपये ले रहा हूं तो आपकी मैं जेब काट रहा हूं या आपको ठग रहा हूं। आपको मैं बता दूं कि अगर आप एक महीने का रिचार्ज करवाओगे ना तो वो भी आपका एक सौ निन्यानवे रुपये से ज़्यादा का ही होता है। एक महीने का रिचार्ज आपका एक सौ निन्यानवे रुपये का नहीं हो रहा तो यार एक सौ निन्यानवे रुपये कोई ज़्यादा बड़ी रकम नहीं है। आप देखोगे यहाँ पर आपको पाँच सौ से लेकर के दो हज़ार तक लूटने वाले मिल जाएंगे, जिनका काम है बस आपको हर वीडियो में वो आपको डराएंगे धमकाएंगे कि आपका काउंसलिंग नहीं हुआ तो आपको कॉलेज नहीं मिलेगा। ऐसा मैं आपसे बोल रहा हूँ, बिल्कुल ऐसा बिल्कुल नहीं है। अगर आपकी रैंक अच्छी है तो आपका एडमिशन कोई नहीं रोक सकता है और जो साथ में जो फैक्ट बताएं वो आपका सारी जगह अप्लाई होते हैं। तो आशा करता हूँ आपको ये सारी बातें समझ में आ गई होंगी। अब बहुत सारे स्टूडेंट जो नए हैं वो सोच रहे होंगे कि भैया आप बता रहे हो आपके ICAR counselling help program के बारे में, लेकिन ये क्या है, कैसे इसको ज्वाइन करना है। तो उनके लिए मैं बता दूं कि यहाँ पर हम आपकी चॉइस प्रेफरेंस लिस्ट तैयार करेंगे, आपको बताएंगे कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स आपको ज़रूरी हैं, कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स आपके पास नहीं है तो वो कैसे बनवाने हैं, सारी जानकारी हम आपको यहाँ पर देंगे। अलग-अलग यूनिवर्सिटियों की जानकारी देंगे, स्पेशली जिन यूनिवर्सिटियों के सब कैंपस है उनका ध्यान रखते हुए आपकी प्रेफरेंस लिस्ट तैयार की जाएगी। आपकी रैंकिंग के हिसाब से बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे होते हैं जिनकी रैंकिंग अच्छी होते हुए भी वो सब कैंपस में चल जाते हैं। अब सब कैंपस क्या है उसके बारे में भी मैं इस वीडियो में बात कर लेता हूं, क्योंकि आगे आपको पता है कि आपके agro Google YouTube चैनल पर आपको फालतू के वीडियो नहीं मिलेंगे, क्योंकि फालतू के वीडियो ना तो मैं बनाना चाहता हूं, ना मेरे पास फालतू के वीडियो बनाने के लिए टाइम है। लोग हैं जो आपका कोई टॉपिक नहीं है फिर भी उनके वीडियो आते रहते हैं, तो ऐसा यहाँ पर आपको बिल्कुल नहीं मिलेगा। जो वीडियो की ज़रूरत है स्टूडेंट को, जो टॉपिक मुझे लगता है, जो डाउट मुझे लगता है स्टूडेंट का क्लियर होना चाहिए, उसके ऊपर यहाँ पर वीडियो आता है। दूसरा अपना एक Telegram चैनल है, आप वहाँ पर जा कर के जुड़ सकते हो। आपको वहाँ पे मैं समय समय पर नए नए अपडेट देता रहता हूँ। तो अपन बात कर रहे थे आपकी ICAR counselling help program के बारे में कि ये क्या है और इसमें क्या होता है। तो मैं आपको बता दूं कि ICAR counselling help program उन लोगों की मदद करने के लिए है जो इकोनॉमिकली वीक हैं और वो इन लोगों के पाँच पाँच सौ रुपये वाली, दो दो हज़ार रुपये वाली पेड काउंसलिंग ज्वाइन नहीं कर सकते और इन लोगों की पेड काउंसलिंग ज्वाइन करने भी नहीं चाहिए अगर आपके पास ज़्यादा पैसे भी हैं, क्योंकि ICAR की काउंसलिंग एक इतना बड़ा मामला नहीं है जितना बड़ा इन लोगों ने कमाने का धंधा बनाया हुआ है। अब आप बोलोगे कि भैया आपने वन नाइन्टी नाइन रुपीज़ इसका प्राइस रखा है, क्या बात है, आपने क्यों रखा है, आप इतना इन लोगों के बारे में बोल रहे हो। तो मैं आपको बता दूं, आपको ये जो एक स्क्रीनशॉट दिख रहा होगा स्क्रीन पर, आप देखिए इन भैया का मैंने पिछली बार इन्होंने मेरे से संपर्क किया कि भैया आपको बता दूं कि अपने YouTube चैनल पर एक एग्री दंगल यूनिवर्सिटी सीरीज के नाम से एक प्लेलिस्ट बनी हुई है, जिसमें अलग-अलग यूनिवर्सिटियों का स्टूडेंट रिव्यू मैंने वहाँ पे डाला हुआ है। तो बहुत सारे स्टूडेंटों ने पिछली बार मेरे से संपर्क किया और बोला भैया इस यूनिवर्सिटी में कोई जानकार है क्या, इस यूनिवर्सिटी में कोई जानकार है क्या, मुझे ये यूनिवर्सिटी अलॉट हुआ है, मुझे ये यूनिवर्सिटी अलॉट हुआ है, आपके इससे के नंबर दीजिए। तो इसने मेरे से बोला मैं केरला एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी अलॉट हुआ है। मैंने इसके लिए संपर्क किया, वहाँ पर अलग-अलग सीनियरों के नंबर लिए, तो एक सीनियर से मेरा संपर्क हुआ जो वहाँ पर पास आउट हो चुका था। तो एक बार मेरी बात हुई, दोबारा उससे बात नहीं हो पाई, तो मैंने इन भैया से बोल दिया कि यार रिप्लाई नहीं आ रहा है। उसके बाद में जब आपका 2024 का सेशन आता है, मैं इनसे पूछता हूँ कि भैया जब आप पिछली बार आए थे तो आपको भी परेशानी हुई थी इस यूनिवर्सिटी के बारे में जानने में, तो इस बार क्यों ना आप इस यूनिवर्सिटी के बारे में जानकारी दो हमारे इस YouTube चैनल पर, तो बहुत से स्टूडेंटों की मदद होगी। तो आप देखिए इसका रिप्लाई क्या आता है, I am not interested to give a review. तो भाई इसीलिए यहाँ पर मैं यहाँ पर इसका वन नाइन्टी नाइन रुपीज़ प्राइस रखा है। लोगों की मदद करना अच्छी बात है, लेकिन जब लोगों की मदद करने के बाद उन लोगों के ऐसे रिप्लाई आए, और आप लोग जो ये वीडियो देख रहे हो ना, आप में से भी कई लोग ऐसे ही निकलने वाले हैं, मुझे पता है। आपके मैं रिप्लाई दे दूंगा, आपका मैं मैसेज का रिप्लाई दे दूंगा, फिर भी अभी कई मैसेज ऐसे आते हैं भैया आप तो रिप्लाई नहीं देते हो, थोड़ी सी भी देरी हो जाए भैया आप तो रिप्लाई नहीं देते हो। उनका मैं बता दूं कि मैं पढ़ रहा हूं तमिलनाडु एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी में, और यहाँ का क्लास टाइम है सुबह साढ़े सात से लेकर के शाम को छः बजे तक का। बीच में आपका एक घंटे का समय मिलता है, तो आप समझ लीजिए कि उस टाइम पर मैं आपके रिप्लाई दूं या मेरे जो और काम है वो करूं। तो जैसे मेरे को टाइम मिलता है मैं सबका रिप्लाई दे रहा हूं, ऐसा आप बिल्कुल ना सोचे कि मैं आपको यहाँ पर रिप्लाई नहीं दे रहा हूँ। अब बहुत सारे स्टूडेंट ये सोच रहे होंगे कि ICAR counselling help program join कैसे करना है, तो उनके लिए मैं बता दूं कि आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा Google Form का, आप उस Google Form को भर करके इस प्रोग्राम को ज्वाइन कर सकते हो। उसके अलावा आप मेरे को whatsapp पे कांटेक्ट कर सकते हो, वहाँ मैं आपको नंबर वगैरह दे दूंगा, तो वहाँ पे आप पेमेंट डाल करके मेरे को स्क्रीनशॉट भेजोगे, उसके बाद मैं आपको इस ICAR counselling help program में ज्वाइन कर लूँगा। देखिए ये ICAR help counselling program है, ना कि आपका पेड काउंसलिंग, तो ध्यान रखें इसमें ये नहीं है कि आप सारा दिन मेरे से कॉल पे बात कर पाओगे। आप सोच रहे हो कि भैया वो पेड काउंसलिंग वाले ने तो ट्वेंटी फोर आवर्स का टाइम दे रखा है, कभी भी आप जब भी कॉल करोगे वो आपसे बात करेंगे, तो ऐसा कोई नहीं करता है, और करता है तो उनके पास अलग बात है, उनकी यूनिवर्सिटी में क्लास नहीं लगती है, या वो सारा दिन फ्री रहते हैं, या वो कहीं पर किसी यूनिवर्सिटी में पढ़ाई नहीं कर रहे हैं, वो अलग बात है। यहाँ पर मेरे को टाइम मिलता है उसी हिसाब से मैं आपका यहाँ पर रिप्लाई देता हूँ। फर्स्ट में आपको मेरे पास whatsapp पर मैसेज करना होगा जब भी आपका कोई डाउट हो। उसके बाद में जैसा मेरे को लगेगा कि आपका कॉल करके आपका डाउट सॉल्व करना चाहिए या आपको मैसेज पर ही आपका रिप्लाई देना चाहिए, वो मैं आपको यहाँ पर करूँगा। शनिवार और दितवार को ज़रूर आपसे अच्छे से बात की जाएगी इस ICAR counselling help program में। झूठी दिलासा देने का मेरा आदत नहीं है और झूठी मैं बात आपको यहाँ पर कुछ बताऊँगा भी नहीं, करूँगा भी नहीं।
जो बात मेरे को पता नहीं होगी वो मैं आपको जानकारी दे करके इस इस ICAR counselling help program में बताने वाला हूँ, क्लियर करने वाला हूँ। तो आप ज्वाइन कर सकते हो, बिल्कुल आप कभी भी ज्वाइन कर सकते हो। बहुत सारे स्टूडेंट ये सोच रहे हैं क्या अभी ज्वाइन करना है, बिल्कुल अभी ज्वाइन कर सकते हो, क्योंकि इसमें आपकी 50 सीट ही यहाँ पे मैंने रखी हुई है, क्योंकि ज़्यादा भीड़ करने से फ़ायदा नहीं है, क्योंकि अगर ज़्यादा भीड़ हो जाएगी तो मैं आप लोगों की बातें प्रॉपर सुन नहीं पाऊँगा। तो 50 सीट ही हमने यहाँ पर रखा है कि आपकी 50 सीट तक आपका एडमिशन होगा। तो अभी तक लगभग 20 सीट फिल हो चुकी है, 30 सीट बाकी हैं, उस पर आप जल्दी से जल्दी अपना सीट सिक्योर कर सकते हो इस ICAR counselling help program. आशा करता हूँ आपको यह वीडियो पसंद आया होगा। अगर यह वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। देखिए, आप वीडियो को लाइक नहीं करते हो, चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हो, वो अलग बात है, लेकिन अगर आप इस वीडियो को अपने दोस्त के साथ शेयर करोगे तो उससे मेरे को और ज़्यादा अच्छा लगेगा। तो आप लाइक नहीं कर रहे हो, सब्सक्राइब नहीं कर रहे हो, लेकिन मैं चाहूँगा कि एक बंदा इस वीडियो को अपने एक दोस्त के साथ ज़रूर शेयर करे। तो आज की वीडियो में बस इतना ही था, कई बार मैं बोल चुका हूँ, आज की वीडियो में बस इतना ही था। आशा करता हूँ आपको यह वीडियो पसंद आया होगा। अगर यह वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं किसी नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। आपने हमारे पूरा वीडियो देखा, आपका हृदय की गहराई से प्रेम पूर्वक बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching.